हेलो दोस्तों, बॉस ऑफ इंडिया शेयर बाज़ार में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम किसी शेयर से रिलेटेड बात नहीं करने वाले, पर हम कह सकते हैं कहीं ना कहीं ये वो शेयर्स एग्जिस्ट करते हैं मार्केट में। ओके, एक ऐसी चीज़ कि आपको अगर शेयर मार्केट की कुछ भी नॉलेज नहीं है, if you have a zero knowledge, आपके किसी भी तरीके की नॉलेज नहीं है, कौन सा शेयर ले कौन सा शेयर ना ले, ओके, किसमें इन्वेस्ट करे, तो एक ऐसी चीज़ है आप इसमें आंख बंद करके उसमें पैसा लगा सकते हैं। देखिए रिस्क तो होता ही है, मार्केट अप डाउन भी होती है, सब कुछ ठीक है, बट अगर आपको पता है कि मार्केट हमेशा ऊपर ही जानी है, आज अगर मार्केट का रेट चौदह हज़ार चल रहा है तो आने वाले दस साल में वो पंद्रह हज़ार भी होगी, बीस हज़ार भी होगी, पचास हज़ार भी होगी। अगर आपको इस तरीके से पता है निफ्टी इस रेट पे चलेगी तो उसमें आप आंख बंद करके पैसा लगा देना, आपके पैसे बन जाएंगे। और बैंक की एफडी से ज़्यादा ही रिटर्न उसमें मिलता है। इवन वॉरेन बफेट साहब भी कहते हैं कि हमें इस चीज़ में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो उसी चीज़ से रिलेटेड बातें करेंगे। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। बट बिफोर दैट आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप हमारे channel boss of India share bazaar जो आपका चैनल है उसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ और हमें सपोर्ट करें। आ, और आपको अगर अकाउंट ओपन कराना है डीमैट अकाउंट, तो आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक मिल जाएगा, आपका फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा Angel Broking के साथ, जो कि जीरो डिलीवरी चार्जेस और आपका बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, सर कस्टमर सर्विस है। तो जाके आप वहाँ पर क्लिक करिएगा डिस्क्रिप्शन में लिंक पे और फ्री में अकाउंट ओपन कराइएगा। तो जिस चीज़ से रिलेटेड बात करने वाला हूँ उससे बात बता देता हूँ। ये है niftybees के नाम से आपको मिल जाएगा। ओके, दो चीज़ें बताऊँगा, niftybees और निफ्टी bankbees. तो ये निप्पॉन इंडिया etf niftybees, तो ये आप जैसे ही टाइप करेंगे अपने सॉफ्टवेयर में, अपने एप्लीकेशन में, तो ये चीज़ आ जाएगी। तो ये चीज़ रिएक्ट कैसे करती है मैं आपको बता देता हूँ। ये etf होता क्या है, etf के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। देखिए etf की डेफिनेशन पहले पढ़, पढ़ लेते हैं। An exchange traded fund is a basket of security you buy or sell through a brokerage firm on a stock exchange. तो इसका सिंपल सा मतलब है, एक एक्सचेंज ऑफ ट्रेडेड फंड होता है, एक फंड्स होते हैं, मतलब एक आ, आपका होता है ना जैसे कि म्यूचुअल फंड हो गया, इस तरीके से ये फंड्स होते हैं। Okay, is a basket of security, मतलब एक पर्टिकुलर शेयर्स ले लेते हैं, उसको मतलब अलग-अलग शेयर्स लेके उसे जमा लेते हैं और उसमें वो पैसे डाल देते हैं, और उस तरीके से आपके पैसे अगर बढ़ते हैं, किसी में घाटा हो जाता है, किसी में प्रॉफिट होता है, तो वो आ, उसका एवरेज निकल के आप जो प्रॉफिट होता है वो आपको मिल जाता है। तो उसी को हम कहते हैं etf एक तरीके से। और अगर हम बात करें निफ्टी etf 20 की, तो निफ्टी etf 20 का मतलब हो गया जो आपके जो शेयर्स हो गए, कौन से शेयर्स, तो दिखा देता हूँ, Reliance, H D F C, Infosys, H D F C, मतलब जो ये आ, आपके निफ्टी फिफ्टी के जो शेयर्स होते हैं, ओके, उसमें इक्वली पार्टिसिपेट कर देते हैं, ओके, या पर्टिकुलर कंपनीज के अलग अलग पार्टिसिपेशन होता है उसमें, ये कह सकते हो, या अलग अलग उसका वेटेज डाल देते हैं। बट मोस्टली क्या होता है, मोस्टली यही होता है कि जैसे कि अगर पचास कंपनी है निफ्टी फिफ्टी में और उनके पास पचास रुपये है, तो वो एक एक रुपये हर एक कंपनी में डाल देंगे और और ओवरऑल द ईयर या जो भी है जिस तरीके से मार्केट रिएक्ट करेगी और जो उनका एवरेज निकल के आएगा, ओके, उनका एवरेज निकल के आएगा तो उसे हम कह देते हैं कि उसना उसे उस कंपनी को प्रॉफिट होगा। समझ लीजिए एच डी एफ दो दो लिया हमने, एक H D F C bank लिया, एक I C I C I bank लिया। I C I C I bank दस रुपये लॉस में है और H D F C bank बीस रुपये प्रॉफिट में है। तो क्या होगा कि बीस माइनस दस इज इक्वल टू टेन, और टेन का जो टेन रुपीज़ का जो ये प्रॉफिट है ये एवरेज हो गया एक तरीके से। तो ये आपका जो ये प्रॉफिट हो गया टेन रुपीज़ का, उसे ही हम कह देंगे कि ये जो है आ, उस, वो आपको प्रॉफिट के रूप में मिल जाएगा। तो इस तरीके से एक एवरेज निकल जाता है प्रॉफिट लॉस के बीच में, और एक पर्टिकुलर स्टॉक्स मतलब बंच ऑफ स्टॉक्स में वो इन्वेस्ट करते हैं और जो एवरेज निकलता है उस तरीके से वो आपका प्रॉफिट हो जाता है। तो इसमें आ, जैसे कि निफ्टी फिफ्टी बीज है, ये निफ्टी का niftybees है, तो इसमें पचास कंपनी उसमें पैसे लगा देते हैं और बहुत अच्छा जो भी प्रॉफिट होता है ओवरऑल। और आपको पता ही है निफ्टी फिफ्टी में कौन सी ब्लू चिप्स कंपनी होती है, ब्लू चिप्स कंपनी में ही अच्छे अच्छे लोगों का पैसा लगा होता है, तो उसी तरीके से मार्केट रिएक्ट करती है। देखिए यहाँ पर भी आप देख सकते हैं वन डे का chart pattern positive, five days का चार्ट पैटर्न पॉजिटिव। और ये चलता कैसे है, ये निफ्टी फिफ्टी के अकॉर्डिंग ही चलता है। अगर आप निफ्टी फिफ्टी के चार्ट से भी इसे कंपेयर करेंगे ना तो उसी के अकॉर्डिंग ये चलता चलता भी है, कह सकते हो। क्योंकि क्या, क्या होता है कि अगर ये भागना है तो ये भागेगा ही, इसे फिर आप, आप कोई भी इसे रोकने वाला नहीं है। ओके, इस तरीके से ये चलते ही है, क्योंकि मार्केट देखिए नीचे जाती है। देखिए यहाँ पर यहाँ पर से एक सौ अट्ठाईस पे चल रहा था, क्रैश हुआ, क्रैश हुआ तो देखिए शेयर 83 पे आया, निफ्टी फिफ्टी ऊपर गई थी, 14,000 के आसपास चल रही है। तो देखिए ये शेयर, ये, ये इसका भी अगर परफॉर्मेंस देखें तो देखिए ये बढ़ता ही जा रहा है, ये भी इस तरीके से 86% का आपको प्रॉफिट दे चुका है। तो जिस तरीके से निफ्टी फिफ्टी का चार्ट पैटर्न चलेगा ना, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी में क्या है, निफ्टी फिफ्टी में वही फिफ्टी शेयर्स है और आप जो पैसा लगाएंगे इसी में लगाएंगे तो इसमें भी निफ्टी फिफ्टी के ही वो शेयर्स है, तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होता हुआ मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं चार्ट पैटर्न के हिसाब से जैसे निफ्टी फिफ्टी ऊपर की तरफ ही जाएगा हमेशा, तो इसी तरीके से देखिए ये भी जाएगा। बट जहाँ जहाँ निफ्टी में भी गिरावट होगी, कोई पैंडामिक्स आएगा या कोई फाइनेंशियल क्राइसिस आएगा, जैसे यहाँ पर क्रैशेज आया, यहाँ पर आपको गिरावट दिखी, जैसे यहाँ गिरावट दिखी, तो इसमें क्या होता है, इसमें जो आपका जो सिक्योरिटी होती है आपके पैसों की, एक तरीके से आपका रिस्क होता है ना, बड़ा कम होता है। तो इसमें आप देख सकते हैं अगर हम बात करें फिफ्टी टू वीक लो की eighty one rupees, one sixty eight rupees और अभी लगभग कितना वन फिफ्टी फाइव रुपीज़ के आसपास ये चल रहा है। और देखिए ऐसा भी नहीं है कि कोई आ, कुछ लोग खरीद ही ना रहो रहे हो इसमें। देखिए फोर्टी फोर परसेंट की डिलीवरीज लगभग उठाई गई है, छः लाख इकसठ हज़ार सात सौ सत्तर करोड़ रुपए, सात सौ सत्तर लाख शेयर्स की यहाँ पर देखिए डिलीवरीज उठाती हुई आपको साफ नज़र आ रही है। तो ऐसा नहीं है कि लोग इसमें इन्वेस्ट नहीं करते, काफ़ी सारे लोग इन्वेस्ट करते हैं। अगर आपको कुछ नहीं आता मार्केट में, अगर कोई आपके आस पड़ोसी है जैसे उन्हें कुछ नहीं आता, तो आप इसे रिकमेंड कर सकते हैं। ये आपको अच्छा खासा दस ग्यारह बारह परसेंट का प्रॉफिट ईयरली बेस पे निकाल के दे देता है, जैसे कि वॉरेन बफेट साहब हमेशा कहते हैं। इसी तरीके से देखिए निफ्टी, बैंक निफ्टी भी आपको भी पता है, बैंक निफ्टी कभी आ, कम भी हुआ करता था और आज की डेट में लगभग इकतीस बत्तीस तैंतीस हज़ार रुपये के आसपास चल रहा है। तो जैसे जैसे बैंक निफ्टी बढ़ेगा उसी तरीके से देखिए ये शेयर्स भी आ, जो ये जो ये बैंक का बीज है, ये, ये निफ्टी का, ये निप्पॉन BANKBEES, तो ये भी देखिए उसी तरीके से बढ़ेगा और जहाँ गिरावट होगी वहाँ पर ये भी गिरेगा। देखिए यहाँ पर गिरावट हुई थी तो ये गिरा और उसके बाद देखिए ये अच्छा खासा रिकवर हो गया। अगर आपको पता है कि जो बैंक निफ्टी है, ओके, प्राइवेट सेक्टर का अगर आप बढ़ेगा, जो आज बत्तीस हज़ार पे है वो कल की डेट में पचास हज़ार पे जाएगा, तो देखिए ये भी उसी तरीके से रिएक्ट करेगा, उसी तरीके से ये आपको पैसा बना के देगा। यहाँ पर देखिए गिरावट हुई थी तो यहाँ पर भी गिरावट हुई, बैंक निफ्टी धीरे धीरे देखिए यहाँ, यहाँ, यहाँ से बढ़ना शुरू किया तो बैंक ने इसने भी यहाँ से बढ़ना आपको शुरू किया। तो इसी तरीके से देखिए यहाँ पर भी अगर हम देखें तो यहाँ पर भी अच्छा खासा आपको परफॉर्मेंस होता हुआ नज़र आएगा। अगर मैं आपको दिखा दूँ तो देखिए फोर्टी परसेंट की डिलीवरीज यहाँ पर उठाती हुई दिखाई दी है। वन सिक्सटी नाइन रुपीज़ का यहाँ पर ये फिफ्टी टू वीक लो था और fifty two week high three twenty nine rupees है। अगर हम कंपनी इंफॉर्मेशन की बात करें तो देखिए ये ऐसा भी नहीं है कि ये भी ये आपको डिविडेंड वगैरह कुछ नहीं देते, डिविडेंड भी देते हैं। दो हज़ार बारह में देखिए BankBees ने कितना दिया है, ग्यारह अठारह ग्यारह तेरह, इस तरीके से ये डिविडेंड भी दिया है। और 2019 में ये स्प्लिट भी हुआ है। एज वेल एज अगर हम बात करें यहाँ पर भी इसका niftybees की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2019 में ये स्प्लिट हुआ है, टेन का फेस वैल्यू एक का हुआ है। एज वेल एज 2012 13 14 में इस तरह इसने भी आपको डिविडेंड दिया है, तो डिविडेंड भी के देते हैं लाइक लाइक अ कंपनी। और अगर हम बात करें कि इसमें कौन कौन सी कंपनीज है, तो देखिए इसमें आ, अगर हम बात करें तो बैंक निफ्टी में देखिए H D F C I C I, जो जितने भी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं ओके प्राइवेट सेक्टर की, वो आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप और भी इसके बीज होता है, जैसे गोल्ड बीज होता है ओके, अगर हम बात करें यहाँ पर आप देख लीजिए, अगर आप यहाँ पर एन एस ई की साइट पे यहाँ पर टाइप करेंगे तो देखिए niftybees bank, bank bees, hang Seng bees, junior bees, infra bees, Sharia bees, gold bees, अगर आप गोल्ड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, या P P S U banks का बीज है और ये E T F liquid बीज है, तो ये अलग-अलग बीज है। बट मैं आपको दो ही रिकमेंड करूँगा, niftybees and bank bees. इसमें करिए और जैसे जैसे निफ्टी और बैंक बैंक का चार्ट, निफ्टी बैंक का चार्ट जाता हुआ नजर आएगा, उसी तरीके से देखिए आपका पैसा भी यहाँ पर ईजिली स्मूथली बनता हुआ नजर आएगा। यहाँ देख सकते हैं niftybees a combination of shares and a mutual fund unit traded on the capital market and segment of NSE. तो ओके, एनएसई की जो शेयर साइट है उस पर जो है, तो each niftybees unit is one, one tenth of the S P C N X Nifty index value. Nifty Bees units are traded and settled in dematerialized form like any other share in rolling settlement. Okay, तो यही है, बंच ऑफ शेयर्स होते हैं जो निफ्टी के हैं और उसी में इक्वली पैसा डिवाइड करके लगा दिया जाता है और जो प्रॉफिट होता है वो आपको मिल जाता है। तो यही है आपका निफ्टी। और जिस तरीके से चार्ट रिएक्ट करेगा निफ्टी का, उसी तरीके से देखिए niftybees का और निफ्टी बैंक का चार्ट निफ्टी, निफ्टी bank bees के हिसाब से, bank bees के हिसाब से रिएक्ट करेगा। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है ये सीखने के पर्पज़ से। अगर किसी को नहीं आता, आप मार्केट में एक कैसे शेयर चुनते हैं, तो इसमें सिंपली पैसा लगा दीजिए। देखिए ये है कि जब आप पर्टिकुलर शेयर्स में पैसा लगाते हैं तो वहाँ पर पैसा बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, लाइक कि बीस परसेंट बन गया साल का, तीस परसेंट बन गया, चालीस परसेंट, पचास परसेंट। बट यहाँ पर आपको एक पर्टिकुलर जितना जिस तरीके से निफ्टी बढ़ेगा उसी तरीके से यहाँ पर पैसा बढ़ता हुआ आपको नजर आएगा। ऐसा नहीं है कि ये पैसा आपके डबल कर देगा, ट्रिपल कर देगा इसमें और उसमें, बट और उसमें रिस्क फैक्टर ज़्यादा है और इसमें रिस्क फैक्टर बहुत कम है, तो इसलिए इसकी तरफ आप ध्यान दे सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करिएगा, एज वेल एज हमारे इस channel boss of Indian share bazaar जो आपका खुद का चैनल है, इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। So thank you so much, God bless.